Hello everyone, welcome to Examgadh. Friends, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एग्जाम का one of the most important topic, वर्तमान में कौन क्या है। फ्रेंड्स, इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस आप इसी बात से लगा सकते हैं कि आप कोई भी एग्जाम देने जाएं, एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, यहाँ तक कि यूपीएससी, लेकिन आपको इस टॉपिक से डेफिनेटली एक से दो क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपका बिल्कुल अपडेटेड वीडियो है। इसमें हम जितने भी न्यू Appoinments हुए हैं और जितने भी पुराने Appoinments हैं सभी को डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, तो बस वीडियो को एक बार शुरू से लेकर लास्ट तक बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में लगी हुई इस बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम इसको वन लाइनर्स कवर करेंगे, इसके बाद लास्ट में हम इसकी क्विज भी सॉल्व करेंगे, जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो फर्स्ट है, भारत के प्रथम लोकपाल कौन है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में भारत के पहले लोकपाल पिनाकी चंद्र घोष बने हैं। भारत के अटॉर्नी जनरल अर्थात महान्यायवादी कौन है? तो फ्रेंड्स, अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी के के वेणुगोपाल हैं। नेक्स्ट, सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो फ्रेंड्स, वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो फ्रेंड्स, वर्तमान में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि हैं। फ्रेंड्स, इसको शॉर्ट में कैग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम पे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हैं और इनका कार्यकाल पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट, मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम पे मुख्य आर्थिक सलाहकार के सुब्रमण्यम हैं। इनका पूरा नाम कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है। नेक्स्ट, मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? तो फ्रेंड्स, मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन हैं। नेक्स्ट, वर्तमान में रक्षा सचिव कौन है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में रक्षा सचिव संजय मित्रा बने हुए हैं और इनके कार्यकाल में चार महीनों की वृद्धि कर दी गई है। राजस्व सचिव कौन है? तो friends, revenue secretary Ajay Bhushan Pandey हैं और वित्त सचिव फाइनेंस सेक्रेटरी सुभाष चंद्र गर्ग हैं, जबकि विदेश सचिव विजय केशव गोखले हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स, वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि जब लास्ट में आपसे क्वेश्चंस पूछूं तो आप उन क्वेश्चंस के आंसर दे सकें। एयर इंडिया के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में एयर इंडिया के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी हैं। सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, सेंसर बोर्ड के प्रेजेंट टाइम पे अध्यक्ष अनिल धस्माना हैं।
नेक्स्ट, उड़ाई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम पे उड़ाई के अध्यक्ष जे सत्य नारायण हैं। फ्रेंड्स इसके साथ ही आपको याद रखना है कि उड़ाई का फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India, जिसे फ्रेंड्स उड़ाई के द्वारा ही आधार कार्ड बनाए जाते हैं। और फ्रेंड्स रॉ की बात की गई है तो रॉ का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। इसकी स्थापना 21 सितंबर 1968 को की गई थी, 21 सितंबर 1968, और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट, विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में विश्व बैंक के अध्यक्ष डेविड मालपास हैं और विश्व बैंक की स्थापना जुलाई 1945 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। फ्रेंड्स मैं आपको जितने भी ये एक्स्ट्रा डिटेल्स दे रहा हूं आप इनको किसी कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ब्रिक्स बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स ब्रिक्स बैंक के अध्यक्ष के वी कामत हैं। ब्रिक्स बैंक का नया नाम न्यू डेवलपमेंट बैंक कर दिया गया है, तो इसको भी आपको याद रखना है। और इसका हेडक्वार्टर शंघाई चीन में स्थित है। एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स एशियाई विकास बैंक अर्थात एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी के अध्यक्ष ताकेहिको नकाऊ हैं और एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में स्थित है। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन हैं? तो भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा हैं। और फ्रेंड्स राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी और इसकी फर्स्ट, फर्स्ट चीफ थी जयंती पटनायक, तो भी आपको याद रखना है। डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स डीआरडीओ के चेयरमैन जी सतीश रेड्डी हैं। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी, 1958। नेक्स्ट, सीबीडीटी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं पीसी मोदी। इनका पूरा नाम है प्रमोद चंद्र मोदी और सीबीडीटी का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes. Hindi में कहते हैं इसको केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड। इसकी स्थापना 1944 में की गई थी, 1944। यूजीसी के अध्यक्ष कौन हैं? तो फ्रेंड्स यूजीसी के अध्यक्ष धीरेन्द्र पाल सिंह हैं और यूजीसी का फुल फॉर्म होता है university grants commission. Next, FICCI के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स फिक्की के अध्यक्ष हैं संदीप सोमानी। और फ्रेंड्स हाल ही में अभी सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया था कि फिक्की का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आपको याद रखना है federation of Indian chambers of commerce and industry. Hindi में कहते हैं इसको भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ।
एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स एसबीआई के चेयरमैन हैं रजनीश कुमार। एसबीआई की स्थापना 1955 में की गई थी और इसका पुराना नाम इंपीरियल बैंक था और एसबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स इसरो के वर्तमान अध्यक्ष के सिवान हैं, जबकि इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian space and research organisation. इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, 1969। फ्रेंड्स किसी क्वेश्चन में आपको कोई डाउट हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के निदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के निदेशक राजीव जैन हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा क्योंकि हम इसमें टोटल 80 प्लस क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड्स इस टॉपिक से आपके एग्जाम में मिनिमम फाइव मार्क्स तो आएंगे ही, क्योंकि मैं आपको इतनी एक्स्ट्रा डिटेल्स बता रहा हूं और साथ में ही आपको जो डिटेल्स दे रहा हूं तो उससे एग्जाम में क्वेश्चंस बनेंगे। तो बस वीडियो को ध्यान से एक बार लास्ट तक देखिए। और फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा हैं और मुख्य सूचना आयुक्त सुधीर भार्गव हैं। फ्रेंड्स इसके साथ ही आपको याद रखना है कि चुनाव आयुक्त अशोक लवासा एवं सुशील चंद्रा हैं। मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई हैं। ये आपके 46 नंबर के हैं। नेक्स्ट, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह हैं, एच एन सिंह। नेक्स्ट, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं और इससे पहले उर्जित आर पटेल थे। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एच एल दत्तू हैं और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। नेक्स्ट, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स यूपीएससी के अध्यक्ष अरविंद सक्सेना हैं। नेक्स्ट, एनसीईआरटी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में एनसीईआरटी के अध्यक्ष ऋषिकेश सेनापति हैं। और फ्रेंड्स एग्जाम में पूछा जाता है कि एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो national council of educational research and training, और इसकी स्थापना 1961 में की गई थी, 1961। और फ्रेंड्स 1961 में ही अर्जुन अवार्ड भी प्रारंभ हुए थे, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है सीबीएसई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में सीबीएसई के अध्यक्ष अनीता करवाल हैं और सीबीएसई का फुल फॉर्म होता है central board of secondary education.
नेक्स्ट, नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में नाबार्ड के अध्यक्ष हैं हर्ष भानवाला। नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agricultural and Rural Development. इसकी स्थापना 1982 में की गई थी। कई बार एग्जाम में पूछा गया है नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, तो आपको याद रखना है 1982 में, 1982 में। और इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। नेक्स्ट है इरडाई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, इरडाई को इरडा के नाम से भी जाना जाता है। इसके अध्यक्ष हैं सुभाष चंद्र खूटिया। और फ्रेंड्स, इरडाई का फुल फॉर्म होता है insurance regulatory and development authority of India. इसको हिंदी में कहते हैं बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं। और फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी, 24 अक्टूबर 1945। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट है आसियान के महासचिव कौन है? तो फ्रेंड्स, आसियान के महासचिव अमजद हुसैन बीसियाल हैं। और फ्रेंड्स, आसियान का फुल फॉर्म होता है दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन। इसकी स्थापना 1967 में की गई थी, 1967, और इसका हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में स्थित है। नेक्स्ट, यूनेस्को की महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में यूनेस्को की महानिदेशक आंद्रे एजोले हैं। और यूनेस्को का मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर लियोन्स पेरिस फ्रांस में स्थित है। नेक्स्ट है डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स, डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक टेड्रोस एडोनोम है। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी, 7 अप्रैल 1948। नेक्स्ट, एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में एफटीआईआई के अध्यक्ष विजेंद्र पाल सिंह है, जिनका शॉर्ट नेम बीपी सिंह है। एफटीआईआई का फुल फॉर्म होता है film and television institute of India. Next है एनजीटी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में एनजीटी के अध्यक्ष आदर्श कुमार गोयल हैं। एनजीटी का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। आपको याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एनसीपीसीआर के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स, एनसीपीसीआर के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो हैं। एनसीपीसीआर का फुल फॉर्म होता है national permission for protection of child rights. और फ्रेंड्स, इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। इसकी स्थापना 2005 में की गई थी।
नेक्स्ट, सीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स सीसीआई के अध्यक्ष हैं अशोक कुमार गुप्ता। सीसीआई का फुल फॉर्म होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। इसको हिंदी में कहते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। इसकी स्थापना 2003 में की गई थी। फ्रेंड्स, किसी क्वेश्चन में समझ में ना आए या कोई डाउट हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट, बार्क के निदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स बार्क के निदेशक हैं अजीत कुमार मोहंती और बार्क का फुल फॉर्म होता है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, हिंदी में कहते हैं भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में होमी जहांगीर भाभा ने की थी और इसका हेडक्वार्टर ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रसार भारती के अध्यक्ष डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश हैं। नेक्स्ट, सिडबी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स सिडबी के अध्यक्ष प्रेजेंट टाइम में मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं और सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industries development bank of India. इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को की गई थी, 2 अप्रैल 1990। और इसको हिंदी में कहते हैं फ्रेंड्स सिडबी को भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। और इंग्लिश में इसका एक बार फुल फॉर्म फिर बता देता हूँ, small industries development bank of India. Next है ट्राई के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में ट्राई के अध्यक्ष हैं राम सेवक शर्मा और ये काफ़ी समय तक ट्रेंडिंग में टॉपिक रहा है तो आपको इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है, telecom regulatory authority of India, Hindi में कहेंगे भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण। इसकी स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को उन्नीस सौ संतानवे को की गई थी, 20 फरवरी 1997। नेक्स्ट, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं। फ्रेंड्स अगर आप इस वीडियो को दो बार देख लेंगे तो आपको सारे क्वेश्चंस यहीं पर याद हो जाएंगे और फ्रेंड्स एग्जाम में ये वीडियो आपको कम से कम पाँच नंबर दिला करके जाएगा। नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो फ्रेंड्स नीति आयोग के सीईओ हैं आपके अमिताभ कांत और नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। सेबी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स सेबी के अध्यक्ष हैं अजय त्यागी और सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India, Hindi में कहते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनियामक बोर्ड। इसकी स्थापना 1988 में की गई थी, जबकि इसको शक्तियां उन्नीस सौ बानवे में सेबी एक्ट के तहत मिली थीं। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है सीबीआई के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स सीबीआई के महानिदेशक हैं ऋषि कुमार शुक्ला। फ्रेंड्स सीबीआई का फुल फॉर्म होता है central bureau of investigation. Next, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव हैं। नेक्स्ट, एफसीआई के अध्यक्ष कौन हैं? तो फ्रेंड्स एफसीआई के अध्यक्ष हैं डीवी प्रसाद। एफसीआई का फुल फॉर्म होता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1965 में की गई थी, 1965। एलआईसी के अध्यक्ष कौन हैं? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। एलआईसी का फुल फॉर्म होता है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन और एलआईसी की स्थापना 1 सितंबर 1956 को की गई थी। नेक्स्ट है आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स आईसीसी के अध्यक्ष हैं शशांक मनोहर और आईसीसी के सीईओ पूछा जाए तो आईसीसी के सीईओ हैं मनु साहनी। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वाई बी रेड्डी हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं। चौदहवें वित्त आयोग का कार्यकाल 2015 से 2020 तक है, जबकि पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल 2020 से 2025 तक है। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष ए के माथुर हैं। इनका पूरा नाम अशोक कुमार माथुर है। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बलबीर सिंह चौहान हैं। नेक्स्ट, वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में वायुसेना अध्यक्ष बी एस धनोआ हैं, जिनका पूरा नाम वीरेंद्र सिंह धनोआ है और नौसेना अध्यक्ष करमबीर सिंह हैं और ये हाल ही में 31 मई 2019 को नियुक्त हुए हैं। इससे पहले सुनील लांबा नौसेना अध्यक्ष के रूप में कार्यरत थे। थल सेना अध्यक्ष, तो फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में थल सेना अध्यक्ष जनरल विपिन रावत हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे भारत की जितनी सेनाएं हैं इनके महानिदेशक एवं डायरेक्टर कौन हैं। तो सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं राजीव राय भटनागर। फ्रेंड्स सीआरपीएफ का फुल फॉर्म होता है central research central reserve police force. Next CISF के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं राजेश रंजन और सीआईएसएफ का फुल फॉर्म होता है central industrial security force. Next है आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? तो आईटीबीपी के महानिदेशक हैं एस एस देसवाल और आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है Indo Tibetan border police. Next है एनडीआरएफ के महानिदेशक कौन है? तो एनडीआरएफ के महानिदेशक हैं एस एन प्रधान। इसका फुल फॉर्म होता है national disaster response force. Hindi में कहते हैं इसको राष्ट्रीय आपदा मोचन बल। जब फ्रेंड्स किसी राज्य में बाढ़ आ जाती है तो एनडीआरएफ की टीम ही वहां सहायता के लिए भेजी जाती है। नेक्स्ट, बीएसएफ के महानिदेशक कौन हैं? तो फ्रेंड्स बीएसएफ के महानिदेशक रजनीकांत मिश्रा हैं और बीएसएफ का फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, हिंदी में कहते हैं सीमा सुरक्षा बल। नेक्स्ट है एसएसबी के महानिदेशक कौन है? तो एसएसबी के महानिदेशक हैं कुमार राजेश चंद्रा। एसएसबी का फुल फॉर्म होता है सशस्त्र सीमा बल। नेक्स्ट है एनएसजी के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स एनएसजी के महानिदेशक हैं सुदीप लखटकिया। एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड हिंदी में कहते हैं। और फ्रेंड्स नेक्स्ट है एसपीजी का महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स एसपीजी के महानिदेशक हैं अरुण कुमार सिन्हा और एसपीजी का फुल फॉर्म होता है special protection force, special protection group, Hindi में कहते हैं इसको विशेष सुरक्षा समूह। नेक्स्ट एनआईए के महानिदेशक कौन हैं? तो फ्रेंड्स एनआईए के महानिदेशक योगेश चंद्र मोदी हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स एनसीसी के महानिदेशक कौन है? तो एनसीसी के महानिदेशक हैं फ्रेंड्स राजीव चोपड़ा। फ्रेंड्स इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, इसको कहते हैं राष्ट्रीय जांच एजेंसी। आईसीजी के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक राजेंद्र सिंह हैं। एनसीसी का फुल फॉर्म भी फ्रेंड्स आपको याद रखना है, नेशनल कैडेट कॉर्प्स। आरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स आरपीएफ के महानिदेशक हैं अरुण कुमार और इसका फुल फॉर्म होता है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चंस थे। अब हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, तो मैं क्वेश्चंस करेंगे, क्विज करेंगे, तो फ्रेंड्स आपको इनके आंसर देना है। आपके पास चार ऑप्शन रहेंगे। अब देखते हैं फ्रेंड्स कितने लोगों ने सही से वीडियो देखा है और किसको कितने क्वेश्चंस तैयार हुए हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम लोकपाल कौन है? तो फ्रेंड्स भारत के प्रथम लोकपाल हैं, आपको तीन सेकंड मिलते हैं, अगर आपको आंसर याद है तो कमेंट बॉक्स करके बताइए। तो भारत के प्रथम लोकपाल हैं पिनाकी चंद्र घोष, आपका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स बकाया ऑप्शन भी डिस्कस कर लेते हैं। तो के के वेणुगोपाल हैं भारत के महान्यायवादी, जी सतीश रेड्डी हैं डीआरडीओ के चेयरमैन, जबकि हीरालाल जे कानिया फ्रेंड्स ये स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो फ्रेंड्स आपको तीन सेकंड मिलते हैं, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे सकते हैं। तो भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है, तो आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स बकाया ऑप्शन भी डिस्कस करते हैं। तो अजीत डोभाल ये आपके राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, के विजय राघवन ये आपके मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार हैं और निर्मला सीतारमण यह आपकी वित्त मंत्री हैं। नेक्स्ट भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो फ्रेंड्स आपको तीन सेकंड का टाइम मिलता है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो भारत के मुख्य सूचना आयुक्त हैं फ्रेंड्स सुधीर भार्गव, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स बकाया ऑप्शन भी हम डिस्कस करते हैं। तो रंजन गोगोई हैं आपके भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश, सुनील अरोड़ा हैं भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त और राजीव कुमार हैं नीति आयोग के उपाध्यक्ष। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी के अध्यक्ष कौन है? तो फ्रेंड्स आपको तीन सेकंड का टाइम मिलता है, कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। तो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी के अध्यक्ष हैं आदर्श कुमार गोयल, तो आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स हम बकाया ऑप्शन भी डिस्कस करते हैं। तो बृजेंद्र पाल सिंह फ्रेंड्स ये आपके एफटीआईआई के अध्यक्ष हैं, प्रसून जोशी आपके सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष हैं और संदीप सोमानी आपके फिक्की के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं Rajiv Rai Bhatnagar, option D correct हो जाएगा। तो फ्रेंड्स राजेश रंजन आपके सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं, एसएस देसवाल आईटीबीपी के महानिदेशक हैं, जबकि रजनीकांत मिश्रा बीएसएफ के महानिदेशक हैं। तो फ्रेंड्स अब आपके लिए क्वेश्चन लाता हूं, इसका आंसर आपको ही कमेंट बॉक्स में बताना है। तो विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? आपके पास चार ऑप्शन है, जो भी सही आंसर हो उसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसका सही सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आप पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा, काफ़ी मेहनत के साथ आपके लिए वीडियो बनाते हैं। और फ्रेंड्स चैनल में आप नए थे तो इसको सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस करिएगा, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।